Math, physics, chemistry, biology doubt का करिए सफाया Doubtnut App के साथ। कोई भी क्वेश्चन का फोटो खींचो, स्कैन करो और मात्र तीन सेकंड में सॉल्यूशन पाओ। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए Doubtnut App को। क्लास सिक्स से twelfth, NEET, IIT-JEE, mains and advance सारा डाउट का सॉल्यूशन मात्र आपको तीन सेकंड में मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर भी है, वहां से भी आप कोई भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन मात्र तीन सेकंड में पा सकते हैं। Hello students, welcome to your YouTube channel any time Padhai Mantra. Bihar के सभी University या पूरे देश के University को बहुत बड़ा निर्देश दिया गया है University grant commission UGC के तरफ से। बहुत सारे स्टूडेंट बार बार यही सवाल कर रहे थे कि सर एक नया रूल आया हुआ है कि क्या हम लोग का फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर का परीक्षा नहीं होगा, केवल थर्ड ईयर का होगा, और थर्ड ईयर का भी होगा तो सत्तर परसेंट ही उसमें थ्योरी रहेगा, तीस परसेंट ही ऑब्जेक्टिव रहेगा, एग्जाम का टाइम तीन घंटा की जगह दो घंटा रहेगा। पूरा डिटेल्स में बता दीजिए। तो इस वीडियो को अंतिम तक देखिएगा, पूरा डिटेल्स में बताएंगे कि क्या नया सत्र सितंबर से लागू होगा या अगस्त से, और कब से कॉलेज में आपका क्लास स्टार्ट हो जाएगा। तो जितना हो सके इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चाहे आप बिहार के किसी भी University से हैं, वीर कुंवर सिंह University से हैं, magadh university से हैं, ललित नारायण मिथिला University से हैं, बी आर अंबेडकर University से हैं, पूर्णिया University से हैं, टीएमबीयू भागलपुर से हैं, या आप नालंदा ओपन University से हैं या इग्नू से हैं, आप सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी खबर है। या जो छपरा के जयप्रकाश University से हैं, उनके लिए University ग्रांट कमीशन ने एक बहुत बड़ा निर्देश जारी किया है। अगर आप अभी तक University न्यूज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे फेसबुक पेज को लाइक नहीं किए तो लाइक कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो आपके देख सकते हैं स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, यही आपका लेटर जारी किया गया University ग्रांट कमीशन के तरफ से। इस लेटर को पूरा डिटेल्स में आपको बारीकी से समझाएंगे, तो जितना हो सके वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। बिहार के सभी University के लोगों को पता नहीं चल पाता है, बहुत सारा रूल आने लगता है, तो हम लोग आपको पूरे बिहार की University का पल पल की खबरें प्रोवाइड कराता है एनी टाइम पढ़ाई मंत्रा। तो हमें अप्रिसिएट करने के लिए वीडियो को लाइक करके सारे ग्रुप में शेयर कर दीजिए। आपके देखिए पेपर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, कॉलेजों में नए सत्र की शुरुआत एक सितंबर से। यूजीसी ने पटरी पर शैक्षणिक सत्र को सही करने के लिए देश के विश्वविद्यालय के लिए नया निर्देश जारी किया है। देखिए आपका तीन निर्देश जारी हुआ है, तीनों निर्देश को आपको डिटेल्स में समझा देते हैं। पूरा पेपर का आर्टिकल्स और न्यूज आर्टिकल्स को पढ़ने से अच्छा है कि आपको शॉर्ट वे में समझा दें, जिससे आपको कम समय में ज़्यादा जानकारी मिल सके, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि आप लोग का टाइम प्रीसियस होता है, आप लोग तैयारी करने वाले छात्र होते हैं, तो आप लोग का हम ज़्यादा समय बर्बाद न करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए पहला रूल आया हुआ है, कि जो न्यू एडमिशन, मतलब इस बार से 2020-23 से जो लोग नया एडमिशन कराना चाहते हैं BA, BSc, BCom, BCA, BBA या पीजी में, तो उनके लिए देखिए नया सत्र जो शुरू होगा, पहले क्या होता था, पहले आपका जुलाई में एडमिशन होता था और एक अगस्त से आपका नया सत्र शुरू हो जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब आपका एडमिशन एक अगस्त से शुरू होगा और सितंबर से आपका, मतलब एक सितंबर से आपका क्लास या सेशन स्टार्ट करेगा विश्वविद्यालय, चाहे बात हो वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय का, मगध विश्वविद्यालय का, बी आर अम्बेडकर विश्वविद्यालय का, T M B you Bhagalpur, Munger विश्वविद्यालय, एल एम एम यू या बिहार के जितने भी University हैं, पूरे देश की University के लिए निर्देश जारी किया गया है। कह सकते हैं छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी जारी किया गया है। दूसरा देखिए, दूसरा यहाँ पर है, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, सभी विश्वविद्यालय में बनेगा कोविड नाइन्टीन का सेल बनेगा। आपको पता है पूरे देश में कोरोना वायरस का संक्रमण बढ़ गया है। इसके चलते देखिए, इसके लिए हर University, हर कॉलेज में एक नया सेल बनाएगा। इसमें जो भी स्टूडेंट अपना दिक्कत लेके जाएंगे उनका सॉल्व किया जाएगा कोविड नाइन्टीन के मद्देनज़र देखते हुए। तो देखिए यहाँ पर सबसे बड़ी खुशखबरी है कि मान लीजिए आपका प्रैक्टिकल आप बनाने गए हैं, प्रैक्टिकल आपका जमा नहीं हो रहा है, डेट निकल गया है, तो आप कोविड नाइन्टीन सेल में चले जाइए। मतलब ऐसा ही ऐसा निपटारा होगा कि चलिए सर हम नहीं जमा कर पाए, डेट निकल गया था क्योंकि सर कोरोना महामारी था, मैं गांव में रहता था, ट्रांसपोर्ट चलता नहीं था। तो यही सब के लिए आपका अलग से हर कॉलेज में कोविड नाइन्टीन का डिपार्टमेंट बनाया जाएगा, जिससे ऐसे मामलों को सुलझाया जा सके। अब देखिए यहाँ पर देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी की तरफ से, रमेश पोखरियाल जी की तरफ से ये पूरे देश में लागू करने के लिए कहा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2021 परीक्षा के लिए आ गया सौरभ सर का गेस। बहुत सारे स्टूडेंट गेस का डिमांड कर रहे थे, तो हम लोग इस बार भी नया गेस निकाल दिए हैं। टेंथ का आपका साढ़े चार सौ, ट्वेल्थ का आपका पाँच सौ में गेस मिल रहा है। इसी नंबर पर आपको गूगल पे या फ़ोन पे करके व्हाट्सएप पे भेज देना है स्क्रीनशॉट पेमेंट का। उसके बाद हमारी टीम आपको गेस प्रोवाइड करा देगी। तो आप देख सकते हैं हिंदुस्तान की तरफ से क्लेरिफिकेशन है। यूजीसी एग्जाम अपडेट, परीक्षा संभव नहीं इस, इसलिए पिछला सेमेस्टर बनेगा पास करने का आधार, परीक्षा का समय दो घंटा करने की सलाह। देखिए पहला निर्देश दिया गया है कि सबसे पहले थर्ड ईयर का एग्जाम होगा, जैसे जिनका स्नातक पार्ट थर्ड का एग्जाम होने वाला है तो उनका पहले होगा, उसके बाद पार्ट टू होगा, उसके बाद ही पार्ट वन होगा। अब देखिए University को कहा गया है कि अगर आप सक्षम नहीं हैं तो आप पार्ट वन पार्ट टू में छात्रों को प्रमोट कर दीजिए। जैसे पार्ट टू में छात्रों को प्रमोट कैसे कीजिएगा, पार्ट वन के मार्क्स के आधार पे आप प्रमोट कर दीजिएगा। पार्ट वन में कैसे छात्र को प्रमोट कीजिएगा, तो इंटरमीडिएट का मार्क्स के आधार पर प्रमोट कर दिया जाएगा। कोई परीक्षा नहीं होगा, केवल आपका प्रैक्टिकल और वाइवा होगा। और प्रैक्टिकल और वाइवा कब होगा, तो ये आपका सोलह मई से तीस मई के बीच में जो भी आपका प्रैक्टिकल वाइवा है वो ऑनलाइन ले लेगा विश्वविद्यालय। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आएगा आपको बता देंगे इसके रिगार्डिंग। अभी जो यूजीसी का रिपोर्ट आया है वही आपको यहाँ बताया जा रहा है। उसके बाद देखिए, जो आपका एग्जाम होता था, एग्जाम जो आपका तीन आवर का होता था, तीन घंटा का होता था, उसको दो घंटा कर दिया जाएगा। और इसमें आपका देखिए वीर कुंवर सिंह University या कोई भी बिहार के University है, उन छात्रों के लिए थोड़ा सा कह सकते हैं खुशखबरी है कि सत्तर परसेंट ही आपका अब थ्योरी पेपर होगा, तीस परसेंट आपका क्या होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा। मान लीजिए सौ नंबर का पेपर दे रहे हैं तो सत्तर नंबर का आप थ्योरी दीजिएगा, तीस नंबर का आप ऑब्जेक्टिव दीजिएगा, एमसीक्यू आपका क्वेश्चन रहेगा। देखिए इसके बाद देखिए ये जो आप परीक्षा संभव नहीं वाला सिचुएशन है, ये देखिए ऐसे University को कहा गया कि अगर आप फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर का परीक्षा कराने में असक्षम है तब आप ऐसा कर सकते हैं, सक्षम है तो आप करा सकते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको पार्ट थर्ड कराना होगा, उसके बाद ही पार्ट वन पार्ट टू आप कराइएगा। पार्ट थर्ड देखिए कब होगा, जुलाई में आपका पार्ट थर्ड होगा। देखिए यूजीसी की तरफ से साफ कह दिया गया है कि आप जुलाई में पार्ट थर्ड का एग्जाम करा लीजिए। देखिए यहाँ पर दिया गया है कि 16 से 31 जुलाई के बीच में आप एग्जाम करा लीजिए और लास्ट अगस्त में आप किसी भी हाल में रिजल्ट जारी कर दीजिए। देख सकते हैं आपका सेशन को पटरी पर लाने के लिए कवायद तेज कर दिया गया है। देखिए यहाँ पर दूसरा रूल है, कॉलेजों के विद्यार्थियों को मिलेगी लॉकडाउन पीरियड का फुल अटेंडेंस। तो यहाँ पर आपको पता है कि जो लॉकडाउन का इशू है उसके चलते आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अलग से इसका कोविड नाइन्टीन का सेल बना के आपका मामला का निपटारा किया जाएगा, तो कोई दिक्कत का बात नहीं है। तो देखिए आपका ये तीन, पहला रूल आप जान गए क्या है, दूसरा रूल आप जान गए क्या है, तीसरा रूल आपका वो बता दिए हैं कि जो सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर के स्टूडेंट रहेंगे उनका सेशन स्टार्ट होगा एक अगस्त से। कब से स्टार्ट होगा? एक अगस्त से। लेकिन जो न्यू ईयर इस बार से एडमिशन लेने वाले हैं उन लोगों का क्लास या सेशन एक सितंबर से चालू होगा। इसका मतलब एडमिशन भी इस बार जुलाई में नहीं होगा, अगस्त में होगा। तो इस वीडियो को आप लोग जितना हो सके शेयर कर दीजिए, बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है। आपको तीन महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन बताएं जो हर छात्र को जानना जरूरी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।